की वीडियो की पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल है at the rate it's G K Guru ji. और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और पास लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो हमारा पहला राज्य आता है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड के जितने भी राष्ट्रीय उद्यान और पार्क हैं वो हम ट्रिक से याद करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कौन से हैं। फर्स्ट है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, सेकंड दिया गया है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, फिर है गोविंद पशु विहार, फिर है मालन पशु विहार और लास्ट है गंगोत्री NATIONAL PARK. अब ये पांचों हम ट्रिक से कैसे याद करते हैं, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे इसकी ट्रिक दी हुई है, इस ट्रिक को मैं दो बार पढ़ूंगा और आप सभी उत्तराखंड के जितने भी राष्ट्रीय उद्यान और पार्क हैं ट्रिक से याद कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। उत्तराखंड का गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया, जहां पर राजा जी ने उसे माला पहनाकर गंगोत्री भेज दिया। फिर से रिपीट करता हूं, उत्तराखंड, इसे ब्रैकेट में यूके भी लिखा है, ऐसे भी बोल सकते हैं कि यूके का गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया, जहां पर राजा जी ने उसे माला पहनाकर गंगोत्री भेज दिया। अब देखते हैं इस ट्रिक से हमें कैसे याद होते हैं। तो देखिए, फर्स्ट है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो हमने पढ़ा था कि गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया, गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया और वहाँ पे राजा जी ने उसे मालन पशु विहार से माला पहनाकर गंगोत्री भेज दिया। तो इस तरह से हमें ये पांचों ट्रिक से याद हो गए। फिर से रिपीट कर देता हूँ कि उत्तराखंड में गोविंद नाम का व्यक्ति जिम गया और जिम में राजा जी ने उसे माला पहनाकर गंगोत्री भेज दिया। तो चलते हैं नेक्स्ट राज्य की ओर। हमारा नेक्स्ट राज्य आता है असम। तो असम में जितने भी राष्ट्रीय पार्क हैं वो हम ट्रिक से याद करेंगे। तो पहले पढ़ लेते हैं कौन से हैं। तो फर्स्ट दिया गया है मानस राष्ट्रीय पार्क, फिर दिया है काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क, फिर दिया है नामेरी राष्ट्रीय पार्क, नेक्स्ट है राजीव गांधी या फिर ओरंग राष्ट्रीय पार्क और लास्ट है डिब्रूगढ़ राष्ट्रीय पार्क। अब इसे ट्रिक से कैसे याद करते हैं, चलिए देखते हैं। हमें बस याद करना है असम से असम की चाय। अब इस ट्रिक में असम की चाय की हम जितनी हो सके तारीफ़ करेंगे। तो फर्स्ट क्या है, डिब्रूगढ़। जो असम की चाय है जो डिब्बे में आती है वो क्या है, इतनी अच्छी चाय है कि उसका नाम चलता है। नामेरी से उस चाय का नाम चलता है। क्यों नाम चलता है? क्योंकि जब हम बनाते हैं तो उसका जो रंग है वो अच्छा देती है चाय। ओरंग पार्क से उसका रंग भी अच्छा है, या फिर इससे याद कर लेते हैं काजी रंग, कि उस असम वाली चाय का काजी रंग है जो वो भी अच्छा है और उसे चाय को सभी मान गए हैं। मानस राष्ट्रीय पार्क से कितना अच्छा रंग है उसका सभी मान गए हैं। राजीव गांधी जी भी मान चुके हैं असम वाली चाय को। फिर से रिपीट कर देता हूँ कि असम की जो चाय है जो डिब्बे में आती है, डिब्रूगढ़ से डिब्बे में जो असम वाली चाय आती है वो इतनी मशहूर है, उसका नाम चलता है। नामेरी राष्ट्रीय पार्क से उस चाय का नाम मशहूर है। क्यों मशहूर है? क्योंकि उसे जब हम मनाते हैं तो उसका रंग, ओरंग राष्ट्रीय पार्क कि उसका रंग भी अच्छा होता है, इसके लिए उसे सभी क्या है मान गए हैं कि वो चाय बहुत ही स्वादिष्ट है मानस राष्ट्रीय पार्क से। तो इस तरह से हमें असम के जितने भी राष्ट्रीय पार्क हैं वो इस ट्रिक से याद हो गए। हमें बस याद रखना है असम से असम की चाय, और इस चाय की हमें जितनी हो सके तारीफ़ करनी है। तो इस तरह से आपको असम के राष्ट्रीय पार्क याद हो गए होंगे। चलिए नेक्स्ट राज्य की ओर चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास राज्य आता है उड़ीसा। तो उड़ीसा के जितने भी राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य इम्पोर्टेंट हैं वहीं करेंगे हम। तो फर्स्ट आता है भीतरकनिका राष्ट्रीय पार्क, सेकंड है सिमली राष्ट्रीय पार्क, थर्ड दिया गया है नंदनकानन राष्ट्रीय चिड़ियाघर और चौथा दिया गया है चिल्का झील अभ्यारण्य। अब इन चारों को हम ट्रिक से कैसे याद करते हैं चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे वर्ड आ रहा है उड़ीसा, उड़ीसा से हमने बनाना है ओढ़ी। क्या ओढ़ी? ओढ़नी। यहाँ पे एक महिला दिखाई दे रही है जिन्होंने ओढ़नी ओढ़ रखी है और ये महिला अपनी ननंद से पूछ रही है कि ये ओढ़नी कैसी लग रही है। तो नंदन कानन से वर्ड बनाया ननंद, और इनकी ननंद आंसर में बता रही हैं कि ये आपकी ओढ़नी है जो चिलक रही है, मोती लगे हैं, काफ़ी चिलक रही है। तो ये महिला है जो अंदर ही अंदर, भीतर गणिका से हमने वर्ड उठाया भीतर, अंदर ही अंदर, और सिमली वर्ड से वर्ड उठाया है स्माइली। तो ये अंदर ही अंदर मुस्कुरा रही है, स्माइल दे रही है। फिर से रिपीट कर देते हैं, उड़ीसा राज्य से हमने वर्ड बनाया ओढ़नी, जो इस महिला ने ओढ़ रखी है और अपनी ननद से पूछ रही है कैसी लग रही है। तो ननद कहती है आपकी ओढ़नी चिलक रही है मोतियों से। तो ये महिला है जो अंदर ही अंदर भीतर वर्ड से और क्या कर रही है, स्माइली पास कर रही है सिमली से। तो उम्मीद करता हूँ इस ट्रिक से आपको उड़ीसा राज्य के राष्ट्रीय पार्क और जो अभ्यारण्य है वो ट्रिक से याद हो गए होंगे। फ्रेंड, इस वीडियो के अंत में हम प्रैक्टिस सेट भी लगाएंगे ताकि आपको भी पता चले कि आपको इन ट्रिक से ये सब याद हो गया है। तो चलिए नेक्स्ट राज्य की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट राज्य को पढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ लेते हैं। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान तो ये है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ये बना है उत्तराखंड में और इसका पुराना नाम है हेली NATIONAL PARK. और एक क्वेश्चन और बनता है, जो रामगंगा नदी है वो किस राष्ट्रीय उद्यान से बहती है? तो जो रामगंगा नदी है वो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान से ही बहती है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट आता है, भारत में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो ये है मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है, भारत में सबसे ज़्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? ये है अंडमान निकोबार में। फ्रेंड, आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि अंडमान निकोबार में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ये है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान और ये जम्मू कश्मीर के लेह जनपद में है। तो चलिए नेक्स्ट राज्य की ओर चलते हैं। नेक्स्ट हम याद करेंगे राजस्थान के जितने भी राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य हैं वो इस ट्रिक से याद करेंगे। आपको यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ पिक्स दिखाई दे रही हैं, उन सभी को हम एक स्टोरी में पिरोएंगे और फिर हम ये राजस्थान के जो सभी राष्ट्रीय पार्क हैं और अभ्यारण्य हैं वो याद करेंगे। तो मैंने यहाँ पे जो राजा का घर बनाया है, राजा का स्थान, राजस्थान वर्ड से हमने इतना भी याद रखना है बस, राजा का स्थान। अगर आपको इतना याद हो गया राजा राजस्थान से राजा का स्थान, तो समझिए आपको राजस्थान के सारे राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य याद हो चुके हैं। तो क्या करना है, इस राजा जी को इनके घर तक पहुंचाना है। तो राजा जी सबसे पहले माउंटेन पे चढ़ते हैं। चढ़ने के बाद माउंटेन से उतरते वक्त जो पास बने होते हैं माउंटेन में, नेक्स्ट पिक में देखिए, इन पास से हो, होते हुए नीचे उतरते हैं। नीचे उतरते वक्त ये एक घने जंगल में चले जाते हैं। जंगल से निकलने के बाद डेजर्ट आ जाता है, इस पे आ जाते हैं और इस पे यहाँ पे उनको एक नेवला दिखाई देता है और इसको क्रॉस करने के बाद उनका महल आ जाता है। फिर से रिपीट कर देता हूँ, राजा जी हैं सबसे पहले माउंटेन पे चढ़ते हैं, माउंटेन से उतरते वक्त दरा से निकलते हैं, फिर एक घने जंगल में चले जाते हैं और जंगल को क्रॉस करने के बाद डेजर्ट आ जाता है। डेजर्ट पे उनको एक नेवला दिखाई देता है और इसको पार करने के बाद वो अपने घर चले जाते हैं। तो अब देखते हैं इस ट्रिक से हमें, इस स्टोरी से हमें कितने राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य याद हो चुके हैं। तो फ्रेंड, जो हमने पीछे स्टोरी पढ़ी है उससे हमें ये आठ के आठ राष्ट्रीय पार्क और उद्यान याद हो चुके हैं। कैसे, देखिए, सबसे पहले राजा दिया हुआ था यहाँ पे, राजा क्या है? राजा से राजा कौन थे वो? रणथंभौर से रणजीत सिंह, रण से रणजीत सिंह राजा थे। और राजा जी क्या करते हैं? एक पहाड़ पे चढ़ते हैं। पहाड़ Mount Abu, Mount Abu wild life sanctuary से वो पहाड़ पे चढ़ते हैं। और पहाड़ पे चढ़ने के बाद उतरते वक्त पास होते हैं जो, उनसे उतरते हैं दरा, दरा राष्ट्रीय पार्क। जो पास थे उससे हमें याद हो गया दरा राष्ट्रीय पार्क। और जो पास से उतरने के बाद वो एक क्या है, घने जंगल में चले जाते हैं, घना पक्षी राष्ट्रीय पार्क, घना जंगल से, घने जंगल से घना पक्षी राष्ट्रीय पार्क। और जंगल से होने के बाद वो एक डेजर्ट रेगिस्तान में चले जाते हैं, डेजर्ट राष्ट्रीय पार्क। और डेजर्ट पे उन्हें क्या दिखता है? एक नेवला, केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान से केवला वर्ड से हमने बनाया नेवला, तो उन्हें एक नेवला दिखाई देता है। और फिर एंड में वो अपने राजा का स्थान राजस्थान पहुंच जाते हैं। फिर से रिपीट कर देता हूं इस ट्रिक से। और एक वर्ड यहाँ पे बच गया है, सातवां ताल। तो क्या है, राजा जी सबसे पहले ताल से ही स्टार्ट करते हैं, फिर माउंटेन पे चढ़ते हैं और फिर दरे से होके नीचे उतरते हैं, फिर एक घना जंगल आ जाता है, घना पक्षी विहार, उसमें चले जाते हैं, फिर डेजर्ट में चले जाते हैं जंगल को क्रॉस करने के बाद, और डेजर्ट पे उन्हें एक नेवला दिखाई देता है केवला देवी से, और नेवले को क्रॉस करने के बाद वो अपने घर चले जाते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड हमें राजस्थान के जितने भी राष्ट्रीय पार्क और उद्यान हैं वो उस ट्रिक से याद हो गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है आपके लिए प्रैक्टिस सेट। हमने पीछे जितनी भी ट्रिक्स पढ़ी हैं वो आप इस प्रैक्टिस सेट से चेक कर सकते हैं कि आपको याद हुए हैं या नहीं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, मध्य प्रदेश, असम, राजस्थान, उत्तराखंड। तो केवला, केवला वर्ड से हमने बनाया था नेवला। नेवला किसको मिलता है? राजा को मिलता है। डेजर्ट के ऊपर वो नेवला देखता है। तो केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान है वो किस राज्य में है? राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? ऑप्शन दिए हुए हैं उड़ीसा, असम, गुजरात, उत्तराखंड। तो भीतरकनिका से हमने वर्ड बनाया था भीतर, जो लड़की थी वो ओढ़नी ओढ़कर भीतर ही भीतर मुस्कुराने लगी। तो भीतर मुस्कुराने लगी, क्या ओढ़कर? ओढ़नी। उड़ीसा वर्ड से हमने बनाया था ओढ़नी। तो इस तरह से हमें याद हो गए हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? हमारे पास ऑप्शन दिए हैं उड़ीसा, असम, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश।
तो काजीरंग हमने पढ़ा था कि जो असम की चाय है उस काजीरंग, उसका रंग क्या है? बहुत अच्छा है। किसका रंग अच्छा है? असम की चाय का। जो डिब्बे वाली चाय है उसका रंग काफ़ी अच्छा है और उसका नाम भी काफ़ी मशहूर है और लोग उसे मान गए हैं। तो इस तरह काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्का झील अभ्यारण्य किस राज्य में है? ऑप्शन दिए गए हैं उड़ीसा, मेघालय, असम, गुजरात। तो चिल्का झील सभी को पता है उड़ीसा राज्य में है। तो इस तरह से इजीली याद हो गया, चिल्का झील अभ्यारण्य उड़ीसा राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? ऑप्शन है हमारे पास मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तराखंड, राजस्थान। अब फ्रेंड हमने रणथंभौर से जो राजा जी बनाए थे रणजीत सिंह, और वो कहाँ जा रहे थे? अपने राजा के स्थान राजस्थान। तो रणथंभौर जो राष्ट्रीय अभ्यारण्य है वो कहाँ का है? राजस्थान का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमली राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन दिए गए हैं मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, उड़ीसा, राजस्थान। अब सिमली जो लड़की थी जिन्होंने ओढ़नी ओढ़ी थी और वो क्या है, अंदर ही अंदर स्माइल पास कर रही थी, सिमली हंस रही थी अंदर ही अंदर, तो उससे क्या हो गया? उड़ीसा राज्य। ओढ़नी से हमने वर्ड बनाया था उड़ीसा। तो इस तरह से सिमली राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? उड़ीसा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा NATIONAL PARK किस राज्य में है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, असम, राजस्थान। तो काजीरंग शायद रिपीट हो गया क्वेश्चन। तो असम की चाय की बात कर रहे थे कि उसका काजीरंग, असम की चाय का रंग काफ़ी अच्छा है, तो ये इजीली याद हो गया, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। काजीरंगा NATIONAL PARK है जो असम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगोत्री पशु विहार पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन है हमारे पास मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, असम, राजस्थान। तो गंगोत्री पशु विहार, तो हमने पढ़ा था कि गोविंद नाम का लड़का है वो जिम गया और वहाँ पे राजा जी ने उन्हें माला पहना के गंगोत्री भेज दिया। तो यूके का लड़का था, उत्तराखंड, उत्तराखंड का लड़का था जिम गया और राजा जी ने उन्हें गंगोत्री भेज दिया। तो गंगोत्री पशु विहार जो राष्ट्रीय पार्क है वो उत्तराखंड में है। नेक्स्ट पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट है Mount Abu wild life sanctuary किस राज्य में है? ऑप्शन दिए हैं गुजरात, उत्तराखंड, असम, राजस्थान। तो माउंट आबू, तो माउंट थी जो पहाड़ी थी वो कौन चढ़ के जाता है? राजा जी। अपने स्थान पे जाने के लिए राजा जी सबसे पहले माउंट पे चढ़ते हैं। तो Mount Abu wild life sanctuary किससे हो जाएगी? राजस्थान से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है मानस राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन है हमारे पास गुजरात, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और डी है नन ऑफ these. तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि कौन सा इसका आंसर हो जाएगा और ये किस राज्य से है। नेक्स्ट पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है डेजर्ट राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन है गुजरात, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, राजस्थान। तो क्या है, जो राजा जी थे वो सबसे पहले पहाड़ पे चढ़ते हैं, फिर दरा से होकर नीचे आते हैं, फिर एक जंगल में चले जाते हैं, जंगल से निकलने के बाद एक डेजर्ट में चले जाते हैं। तो डेजर्ट राष्ट्रीय पार्क किससे हो जाएगा? Option number D Rajasthan. जो राजा जी थे वो अपने स्थान जा रहे थे, राजा का स्थान। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन दिए गए हैं उत्तराखंड, असम, पश्चिम बंगाल, राजस्थान। तो क्या है, हमने पढ़ा था कि उत्तराखंड का गोविंद नाम का लड़का जिम जाता है और वहाँ पे राजा जी उसे माला पहना के गंगोत्री भेज देते हैं। तो उत्तराखंड का लड़का, तो जिम कॉर्बेट NATIONAL PARK किससे हो गया? उत्तराखंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है घना पक्षी राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन है हमारे पास उत्तराखंड, असम, पश्चिम बंगाल और राजस्थान। तो हमने स्टोरी पढ़ी थी, जो राजा है पहाड़ से होके दरे से नीचे उतरते हैं और एक जंगल में, घने जंगल में चले जाते हैं। तो घना पक्षी राष्ट्रीय पार्क किससे हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राजस्थान से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है रामगंगा नदी किस राष्ट्रीय उद्यान से बहती है? ऑप्शन दिए गए हैं गंगोत्री राष्ट्रीय पार्क, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो जो रामगंगा नदी है वो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान से बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके लिए सवाल है ये कि एक सींग वाले गेंडे के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो प्रसिद्ध है? ऑप्शन दिए हैं गंगोत्री राष्ट्रीय पार्क, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट करेंगे।
इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? अगर दोस्तों आप इसे वैसे याद करेंगे तो आप इसे जल्द ही भूल जाएंगे, लेकिन इस ट्रिक के माध्यम से आप इसे लंबे समय तक याद रख पाएंगे। हमारे पास ट्रिक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की खोज टार्च लेकर की गई थी। अब हमारे पास एक यहाँ पर वर्ड आया है टार्च। इस टार्च वर्ड से ही हमें इन तीनों के खोजकर्ता जो हैं उनके नाम याद हो जाएंगे। सबसे पहले है इलेक्ट्रॉन और टार्च यहाँ पर हमारा आ गया टा, टा से हमारा बन जाएगा थॉमसन, टा से थॉमसन, यानी इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉमसन ने। इसके बाद आता है हमारे पास प्रोटॉन। प्रोटॉन, अब टार्च का जो दूसरा अक्षर है रा, रा से हमारा बन गया रदरफोर्ड। इसके बाद हमारे पास आता है न्यूट्रॉन और टार्च का जो तीसरा अक्षर है च, च से हमारा बन गया चैडविक। इस तरह से हमें जो है इन तीनों के खोजकर्ता के नाम याद हो गए हैं। पहला है हमारा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का है हमारे पास ट से थॉमसन। दूसरा है प्रोटॉन, र से हमारा बन गया रदरफोर्ड और तीसरा है हमारे पास न्यूट्रॉन, च से हमारा बन गया चैडविक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टंगस्टन धातु किन किन धातुओं के मिश्रण है, यानी टंगस्टन जो धातु है उसके अंदर कौन कौन सी धातुएं मिली होती हैं। तो हमारे पास इसकी बहुत अच्छी ट्रिक है, काट लो। क्या है? काट लो। का से हमारा बन गया कार्बन, ट से हमारा बन गया टंगस्टन, लो से हमारा बन गया लोहा। यानी टंगस्टन जो धातु है उसके अंदर हमारे पास क्या होता है? कार्बन, टंगस्टन और लोहा। और हमारी ट्रिक क्या है? काट लो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहा तत्व के प्रमुख अंशकों के नाम बताएं। यानी लोहा जो तत्व है उसके अंदर कौन-कौन से तत्व जो पाए जाते हैं ये हमें बताना है। हमारे पास एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है दोस्तों? आ मेली कैसी है, आ मेली कैसी है, यानी कोई पूछ रहा है आ मेली तू कैसी है, तो यहाँ से हमारा क्या बन गया? आ से बन जाएगा हमारा आयरन पायराइट। दूसरा है हमारा मैं से बन गया मैग्नेटाइट, और ली से बन गया हमारा लिमोनाइट, और कै से बन गया हमारा कैल्कोपाइराइट। इसके बाद जो है, इसके बाद हमारे पास है सी से हमारा बन गया सिडेराइट, और है से बन गया हमारा हेमेटाइट। इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसकी बहुत ही अच्छी ट्रिक है, सिर पर एसिड डालकर मत नहा। यानी कोई कह रहा है सर पर एसिड डालकर मत नहा। यहाँ से हमारा क्या बन गया? सिर से बन जाएगा हमारा सिरका, और एसिड से हमें बनाना है एसेटिक अम्ल। इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसके लिए भी बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है? सेबों की देखभाल माली करता है। यहाँ से हमारा क्या हो गया? सेबों की देखभाल माली करता है, यानी सेब का जो एसिड पाया जाता है जो सेब के अंदर, वो क्या है? मौलिक एसिड। माली से हमारा बन गया मौलिक एसिड। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट हमारा है, अंगूर व इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसकी भी बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है दोस्तों? बच्चे अंगूर व इमली के संग टहलते रहते हैं। बच्चे जो हैं वह अंगूर व इमली के संग टहलते रहते हैं। टहलते से हमारा बन जाएगा टार्टिक अम्ल। टार्टिक अम्ल जो है वो अंगूर और इमली के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खट्टे फलों आंवला नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? यानी जो भी खट्टे फल हैं उनके अंदर जो एसिड पाया जाता है वह कौन सा है? तो इसके लिए हमारे पास एक अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है? खट्टे फलों को साइड में हटा दो, यानी खट्टे फलों को साइड में हटा दो। साइड से हमारा क्या बन जाएगा? साइट्रिक अम्ल। यहाँ से हमें क्या करना है? साइड से हमारा बन जाएगा साइट्रिक अम्ल, यानी खट्टे फलों के अंदर पाया जाता है साइट्रिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध व दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दूध और दही के अंदर जो है कौन सा अम्ल पाया जाता है हमें बताना है। इसके लिए हमारे पास बहुत ही अच्छी ट्रिक है। दूध दही कभी भी लेट कर मत पियो। दूध दही कभी भी लेट कर मत पियो। लेट से हमारा क्या होगा यहाँ पर? लैक्टिक अम्ल, यानी दूध और दही के अंदर पाया जाता है लैक्टिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, घास व पत्तों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दोस्तों ये जो सभी क्वेश्चन हैं ये एग्जाम में आए हुए हैं, तो आप इसे ध्यान से पूरी वीडियो को देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो मिल सके। नेक्स्ट हमारा था, घास व पत्तों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो हमारे पास ट्रिक है, घास व पत्तों में बिच्छू पाए जाते हैं, यानी घास और पत्ते यहाँ पर क्या होता है, घास और पत्ते जहाँ पर पड़े रहते हैं वहाँ पर क्या होते हैं, बिच्छू पाए जाते हैं। बिच्छू से हमारा बन जाएगा बेंजोइक अम्ल, यानी घास और पत्तों के अंदर बेंजोइक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सोडा वाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? यानी सोडा वाटर जो हम पीते हैं उसके अंदर कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो हमारे पास ट्रिक क्या है? सोडा वाटर बनाने में कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल होता है। जो जब हम सोडा वाटर बनाते हैं तो क्या है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल होता है। यहाँ से हमारा क्या होगा, कार्बन से हमें क्या बनाना है, कार्बोनिक अम्ल, यानी सोडा वाटर के अंदर पाया जाता है कार्बोनिक अम्ल। यहाँ पर क्या थी हमारी ट्रिक, सोडा वाटर बनाने में कार्बन या पर या यहाँ पर आप कार्बन डाइऑक्साइड भी कह सकते हैं। कार्बन का इस्तेमाल होता है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ से हमारा क्या बन गया, कार्बोनिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिच्छू व चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? यानी बिच्छू और चींटी के डंक में जो अम्ल पाया जाता है वह कौन सा होता है? तो बिच्छू और चींटी में फार्मिक अम्ल पाया जाता है। बिच्छू और जो चींटी होती है उनमें क्या होता है दोस्तों, फार्मिक अम्ल पाया जाता है। अब इसे याद कैसे करेंगे? फार्मिक, फार्मिक से हमारा बन गया फार्म हाउस, यानी फार्म हाउस में हमारे क्या होते हैं, चींटी भी पाई जाती है और कई बार जो है बिच्छू भी देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मूत्र में कौन सा अम्ल पाया जाता है? यानी जो मूत्र होता है उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों क्या है, मूत्र में यूरिक एसिड पाया जाता है, ये तो आपको सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? यानी मच्छी पालन का जो अध्ययन है उसे क्या कहते हैं? तो इसके लिए हमारे पास एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है। हम अपने घरों में जब मच्छी लेते हैं तो उसे बनाने से पहले मसाला ज़रूर पीसते हैं, मसाला ज़रूर पीसते हैं। अर्थात मच्छी पालन का अध्ययन पीसी कल्चर कहलाता है। पीसने से हमारा क्या बना है, पीसी, यानी मसाला ज़रूर पीसते हैं, पीसते हैं से हमारा बन गया पीसी, यानी पीसी कल्चर। यहाँ से आपको ये अच्छी तरह से याद हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? यानी मधुमक्खी जब हम खेतों में पालते हैं तो उसे पालन, उसके पालन को क्या कहा जाता है? तो हमारे पास एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है? मधु पीने में बहुत अच्छा लगता है, अर्थात मधुमक्खी पालन का अध्ययन जो है उसे एपीकल्चर कहा जाता है। पीने में से यहाँ से बना है हमें पी, पी से एपीकल्चर। इस तरह से आप इसे बहुत ही अच्छी तरह से याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगूर पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? यानी अंगूर की जब हम खेती करते हैं तो उसे क्या कहलाता है, उसे क्या कहा जाता है? तो इसकी बहुत ही अच्छी ट्रिक है, लो बेटी अंगूर खा लो, अर्थात अंगूर पालन का अर्थ है बीटी कल्चर। बेटी से हमारा बन गया बीटी, यानी बीटी कल्चर। किसे कहा है? बेटी अंगूर खा लो, यानी बेटी से हमारा बन गया बीटी कल्चर। इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ द्वारा होने वाले प्रमुख रोग के नाम बताएं। यानी प्रोटोजोआ से जो रोग होते हैं उनके नाम हमें जो है बताने हैं। तो इसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है दोस्तों? काला सोना पाया मैंने, काला सोना पाया मैंने। यहाँ से हमारा क्या बन गया? काला से बन गया कालाजार, सोना से बन गया सोने की बीमारी जो होती है, पाया से बन गया हमारा पायरिया, या फिर इसे इससे जो है पेचिस भी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक हमारा जो रह गया था क्वेश्चन, मैंने से बन गया हमारा मलेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषाणु के द्वारा होने वाले प्रमुख रोग कौन-कौन से हैं? यानी हमें बताना है कि विषाणु के द्वारा कौन-कौन से रोग हो जाते हैं। तो हमारे पास एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है, ए छोरे खट्टे हींग हमें पोड़ोचे, पोड़ोचे। तो यहाँ से हमारा क्या हो गया? ए से बन गया हमारा एड्स, ई से हो जाएगा इन्फ्लुएंजे, और छो से हमारा हो गया छोटी माता। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद है हमारे पास रे से रेबीज, ख से खसरा, टर्टे से ट्रेकोमा और ही से बन गया हमारा हेपेटाइटिस या पीलिया, ग से बन गया गलसोथ, है से हमारा है हम्पसी, हम्पिस, हम्पिस हमारा बन गया, है से बन गया हमारा हम्पिस और मैं से हमारा बन गया मेनिजाइटिस। इसके अलावा देखते हैं पो से बन गया हमारा पोलियो और डे से हमारा बन गया डेंगू ज्वर और च से हमारा बन गया चेचक। लगभग जो है सारे इससे कवर हो गए हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट हमारा है फफूंद द्वारा होने वाले प्रमुख रोगों के नाम बताने हैं हमें। फफूंद के द्वारा होने वाले प्रमुख रोगों के नाम बताएं। तो हमारे पास बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है? एक एथलीट को दाद खाज, दमा और गंजापन की बीमारी हो गई। एक एथलीट को दाद खाज, खाज दाद और गंजेपन की बीमारी हो गई। एक बार ट्रिक और पढ़ लेते हैं। एक एथलीट को दाद खाज, दमा और गंजेपन की बीमारी हो गई। अब हमारा क्या हो गया? एथलीट से हमारा बन जाएगा एथलीट फुट, दाद से हमारा बन गया दाद, खाज से हमारा बन गया खाज, इसके अलावा दमा और गंजापन। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है उन बीमारियों के नाम बताओ जो फेफड़ों को प्रभावित करती हैं। यानी हमें उन बीमारियों के नाम बताने हैं जो क्या करती हैं, फेफड़ों को प्रभावित करती हैं। ट्रिक हमारे पास है, पानी पर मत कूद बेटी, पानी पर मत कूद बेटी। पा से हमारा बन गया प्लेग, नी से बन गया हमारा निमोनिया, कू से बन गया हमारा कुकर खांसी। इसके बाद देखते हैं द से बन गया दमा, ब से बन गया ब्रोंकाइटिस और टी से बन गया टीबी। ये जो है बीमारियां आप इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है केंचुओं का अध्ययन, यानी केंचुओं के पालन से हम जब खाद तैयार करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है वर्मी कल्चर। उसके बाद आता है बागवानी का अध्ययन, उसे कहा जाता है हॉर्टिकल्चर। उसके बाद आ जाता है हमारे पास जल में पौधों का उगना, उसे क्या कहा जाता है? एरोपोरोटिक्स, एरोपोनिक्स। इसके बाद आता है हवा में पौधों का उगना, उसे कहा जाता है हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और अगर आप इस तरह की ट्रिकी वीडियो चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट पर जा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।